Welcome back friends, ये हमारी video number nine class ninth information technology यानी कि IT के लिए, और हम डिस्कस कर रहे थे unit number two data entry and keyboarding skills को। और इस सीरीज़ की प्रीवियस वीडियोस में हमने देखा था कि डेटा एंट्री क्या होती है, कीबोर्ड को हमने समझा, अलग अलग कीज़ को हमने देखा, और साथ ही में जो पॉइंटिंग डिवाइस है, माउस जो है, उसको भी हमने समझा था। तो अगर आपने प्रीवियस वीडियोस नहीं देखी हैं, उसके नोट्स आपके पास नहीं है, क्वेश्चन प्रैक्टिस आपके पास नहीं है, तो पूरी जो प्लेलिस्ट है उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा, वहाँ पे आप चेक कर सकते हैं। और इस वीडियो के अंदर भी हम सेम यहाँ पे जो यूनिट है इसको कंटिन्यू करेंगे और यहाँ पे एक नया कॉन्सेप्ट हम सीखने वाले हैं touch typing का। तो touch typing क्या होती है, इसके क्या बेनिफिट्स हैं, एडवांटेजेस क्या हैं, वो पहले हम यहाँ पे समझेंगे। एंड then इसको हम थोड़ा सा विजुअलाइज भी करेंगे, थोड़ा पिक्चर्स की मदद से हम देखेंगे कि कैसे आपके फिंगर प्लेसमेंट्स आपके रहते हैं कीबोर्ड के ऊपर, भले आपका वो जो है होम की हो, होम कीज़ हो या गाइड कीज़ हो, एंड फिंगर किस तरीके से आपने वहाँ पे यूज़ करने हैं अलग अलग कीज़ को प्रेस करने के लिए। एंड then next video से हमारा जो सॉफ्टवेयर है rapid touch typing, उस पर हम प्रैक्टिस करेंगे, उसमें हम देखेंगे कैसे उसे डाउनलोड करना है, कैसे यूज़ करना है। तो स्टार्ट करते हैं, पहले कॉन्सेप्ट को हम समझते हैं और इस वीडियो के जो नोट्स हैं वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेंगे। तो स्टार्ट करते हैं। यूनिट टू हमारा सेम है, data entry and keyboarding skills. तो इसमें जो नया कॉन्सेप्ट है वो है touch typing का। तो touch typing सिंपल सा है, जब आप टाइपिंग करते हैं और आ, आपको कीबोर्ड पे देखने की ज़रूरत नहीं पड़ती, तो सिंपली उसी को हम यहाँ पे touch typing कहते हैं। तो सिंपल सा है, अगर ये कभी क्वेश्चन इस तरीके से आता है what is touch typing, तो आप लिख सकते हैं touch typing is a method to type text on a computer without looking at the keyboard. Simple सा है, without looking at the keyboard, अगर आप <laughs> बिना कीबोर्ड को देख के डायरेक्टली आप टाइप कर पाते हैं तो उसको हम touch typing कह देते हैं। नेक्स्ट है, ये एक डेफिनेशन तो ये है, एक और डेफिनेशन आप लिख सकते हैं, touch typing is a method of typing without using the sense of sight to find the keys. यानी कि ये क्या कह रहा है, without using the sense of sight, यानी कि सेंस जो है हमारे जो सेंसेज हैं, तो साइट का जो सेंस है, जो आंखें हैं, उनसे आपने नहीं देखना है, कीज़ को फाइंड करने में आपको प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। तो अगर आप ऐसे टाइप करते हैं तो आप touch typing करेंगे। Then a touch typist knows the location on the keyboard through muscle memory. अब ये किसके थ्रू पता लगाता है कि कीज़ कहाँ पे, मसल मेमोरी के थ्रू। यानी कि जब आप कंटिन्यूसली प्रैक्टिस करते हैं तो आपकी मसल्स को हैबिट हो जाती है उन कीज़ को फाइंड आउट करने में, और मेनली वहाँ पे गाइड कीज़ भी हैं, तो गाइड कीज़ की मदद से भी आप वहाँ पे सेंस कर सकते हैं। तो मेन यहाँ पे जो काम होता है वो मसल मेमोरी के बेस पे होता है। काफ़ी बार फिल इन द ब्लैंक्स में इस तरीके के आते हैं कि एक टच टाइपिस्ट जो है वो लोकेशन जानता है हर एक कीज़ की कीबोर्ड पे, किसकी मदद से, मसल मेमोरी की मदद से। अब देखिए एडवांटेजेस क्या है touch typing के। हो सकता है अभी तक आप टू फिंगर्स की मदद से या सिंगल फिंगर की मदद से आप टच टाइ आप टाइपिंग कर रहे हो और उसमें आपकी स्पीड भी हो, आप fifteen to twenty words per minute type करते हो।
लेकिन जैसे आप touch typing सीखते हैं, इसको आप फॉलो करते हैं, तो सबसे पहले इसके एडवांटेजेस क्या हैं? It improves typing speed and accuracy. ये टाइपिंग स्पीड को बढ़ाएगा, यानी कि स्टार्टिंग में तो कम होगी, लेकिन जैसे ही आप टेन फिंगर्स का इस्तेमाल करेंगे तो स्पीड आपकी बढ़ती है। नेक्स्ट है the typing speed can increase gradually and speed of 45 word per minute और हायर कैन बी अचीव्ड, यानी कि बेसिक है, यानी कि 45 वर्ड पर मिनट तो बेसिक है अगर आप touch typing करते हैं। और ये धीरे धीरे आपकी स्पीड जो है बढ़ती है जैसे जैसे आप किसी भी सॉफ्टवेयर पे प्रैक्टिस करेंगे। देन इसके और क्या फ़ायदे हैं? Many websites and software products के are available to learn touch typing. अब देखिए फ्रीली अवेलेबल हैं, जो आपका आ, जो touch typing आप सीखेंगे तो इसके लिए फ्रीली कुछ सॉफ्टवेयर्स अवेलेबल हैं, कुछ वेबसाइट्स अवेलेबल हैं जहाँ पे आप अपनी टाइपिंग स्पीड चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम यूज़ करने वाले हैं rapid touch typing को। इसके अलावा टाइपिंग मास्टर है और भी हमारे सॉफ्टवेयर्स हैं, तो इनकी मदद से हम यहाँ पे इस्तेमाल करेंगे। नेक्स्ट है हमारा टाइपिंग इर्गोनॉमिक्स, इसको हम बोल सकते हैं, या सिंपली टाइपिंग इन्वायरमेंट क्या होता है, यानी कि वर्किंग इन्वायरमेंट अगर आपका सही होगा, बेटर होगा, तो आप अच्छे से टाइप कर पाएंगे। तो good working environment provides better support for efficient type type writing, यानी कि अगर इन्वायरमेंट सही होता है, आप एक प्रॉपर तरीके से बैठते हैं, तो आपकी टाइपिंग ऑटोमेटिकली सुधरती है। तो इसमें कौन कौन सी चीज़ें हम अब देखिए, इनके बारे में मैंने डिटेल में यहाँ पे नहीं दिया हुआ है, नोट्स में आपको मिलेगा। तो इसमें सबसे पहले आपका आ जाता है सिटिंग पोस्चर, यानी कि टाइपिंग करते वक्त आप बैठते कैसे हैं। तो सिंपल सा है, जब भी आप बैठते हैं कंफर्टेबली आप चेयर पे बैठेंगे, आपके जो लेग्स हैं वो फ्लोर को टच होने चाहिए, और जो आपका टाइपिंग है यानी कि आपकी जो स्क्रीन है वो बिल्कुल आपके सामने होती है। देन पोजीशन ऑफ हैंड्स, जो हैंड्स होते हैं वो कीबोर्ड पे 90 डिग्री का बेसिकली एंगल बनाते हैं, ज़्यादा दूर भी नहीं रखना है, ज़्यादा पास भी उसको नहीं रखना है। नेक्स्ट है मॉनिटर प्लेसमेंट। अब देखिए मॉनिटर जो होगा या स्क्रीन जो होगी वो आपका ऑलमोस्ट जो है 60 टू 65 सेंटीमीटर आपसे आगे होती है, और ये मेनली आपका 15 टू 19 इंच का जो स्क्रीन है उसके लिए है। देन माउस एंड कीबोर्ड ये आपने जस्ट बगल में ही रखना है ताकि ईजिली अवेलेबल हो, और लेफ्ट हैंड है राइट हैंड है उसके बेसिस पे आप माउस को देखेंगे। देन एडजस्टेबल जो चेयर होती है और टेबल होता है उसको आप एडजस्ट करें हाइट के हिसाब से, एक ऑप्टिमल हाइट हाइट पे आपको जाना है। नेक्स्ट है placement of matter to be player typed, यानी कि जो मैटर आप टाइप करेंगे अब वो आपकी कंफर्टेबिलिटी है, आप लेफ्ट में या राइट में उसको रखते हैं या डायरेक्टली आप सोच के अगर लिखेंगे तो ऑटोमेटिकली आपकी स्पीड जो है बढ़ती है। अब इनके बारे में आपको डिटेल में मिलेगा नीचे नोट्स में, वहाँ से आप पढ़ सकते हैं। इसके अलावा जो आपका होम रो कीज़ हैं या फिंगर प्लेसमेंट्स है उसको भी हम देख लेते हैं। अब उसमें थोड़ा सा आप विजुअलाइज करेंगे तो उसको मैं डायरेक्टली नोट से आपको बताता हूँ।
के दौरान जो आपका करेक्ट सिटिंग पोजीशन जो होना चाहिए वो कुछ इस तरीके से होना चाहिए, आप इसको देख सकते हैं। आप डायरेक्टली कंफर्टेबली किसी भी चेयर पे बैठें, आपका जो फुट रेस्ट है वो हो, यानी कि आपके जो लेग्स हैं वो ग्राउंड को टच करने चाहिए और एक आइडियल यहाँ पे जो आपका टेबल एंड चेयर प्लेसमेंट हो आइडियल हो, रिलैक्स करके आपने बैठना है। और कीबोर्ड पे आप देखेंगे कि जो एंगल है मेनली 90 टू 110 डिग्री का बनता है और धीरे धीरे एडजस्ट भी हो जाता है। जैसे आप टाइपिंग करेंगे कंफर्टेबल आप रहेंगे। और जो चेयर की हाइट है वो आपने ऑप्टिमल हाइट को एडजस्ट करना है। प्लस आपकी जो स्क्रीन है, देखिए स्क्रीन डिपेंड करता है कि स्क्रीन का साइज़ क्या है, तो उसके हिसाब से आप डायरेक्टली उसको लाइन ऑफ साइट में रखेंगे। एंड थोड़ा सा आपका जो हेड है वो थोड़ा सा बेंड यहाँ पे होता है। और जो आपका यहाँ पे जो भी प्लेसमेंट है, आपका मैटर जो आप टाइप कर रहे हैं वो डायरेक्टली अगर आपके आगे हो तो वो बेटर होगा। तो सिंपल सा है, जो करेक्ट सिटिंग पोजीशन है इस तरीके से आपने बैठना है। तो इसमें अलग अलग चीज़ें जो अभी हमने देखी, सिटिंग पोस्चर आपका क्या है या पोजीशन ऑफ हैंड्स क्या है, इसको आप पढ़ सकते हैं। नॉर्मल साइज में है, मॉनिटर प्लेसमेंट हो या माउस और कीबोर्ड का प्लेसमेंट हो, चेयर एंड टेबल का हो, और जो मैटर आप टाइप करने वाले हैं। नेक्स्ट है आपका position of fingers on the keyboard कि आपने कैसे रखना है, तो इसमें बेसिक दिया हुआ है सभी चीज़, ये आप पढ़ेंगे। नेक्स्ट है आपका होम कीज़। अब देखिए मेन हम यहाँ पे क्वार्टरी कीबोर्ड के ऊपर इस तरीके से हमारी होम कीज़ होती हैं, या होम रो भी इसे कहा जाता है, जो कि आपकी सेकंड रो यहाँ पे होगी। तो इसके अंदर ए एस डी एफ इस तरीके से आपने यहाँ पे रखना है। जो आपका लेफ्ट हैंड है इसको आप ए एस डी एफ पे रखेंगे एंड जो राइट हैंड है वो सेमी कॉलन एल के जे पे रहता है। जी एच हमारा यहाँ पे जो है छूटता है। तो यहाँ पे फिंगर आपको दिखाई हुई है, जैसे लिटिल फिंगर है या आपका रिंग फिंगर है, देन मिडिल फिंगर है, इंडेक्स फिंगर है, एंड जो दोनों थंब हमारे रहते हैं ये आपका स्पेस बार पे रहते हैं, स्पेस को क्लिक करने के लिए या स्पेस देने के लिए। तो इस तरीके से आपकी फिंगर पोजीशंस यहाँ पे रहती हैं और होम रो पे ही आपकी फिंगर्स रहेंगी, यानी कि अगर आप कोई भी की को प्रेस करके वापस जब आते हैं तो आपकी फिंगर जो है वो वापस होम रो कीज़ पे आनी चाहिए या इन कीज़ पे आनी चाहिए। अब यहाँ पे काफ़ी बार क्वेश्चन भी आता है कि गाइड कीज़ कौन सी होती हैं, तो guide keys F N J होती हैं। अब ये क्यों होती हैं, इसमें थोड़ा सा एक रेज्ड टेंजिबल मार्क होता है, एक छोटा सा मार्क होगा इस तरीके से आपने देखा होगा। फिजिकल कीबोर्ड पे आप देखिए तो एफ और जो जे है इन कीज़ पे थोड़ा सा यहाँ पे ना ये मार्क दिया हुआ है, तो इनके ऊपर ही आपने फिंगर प्लेसमेंट रखने हैं। जो आपके इंडेक्स फिंगर है वो इन पे यहाँ पे रहता है एंड देन बाकी जो आपकी फिंगर्स हैं वो फॉलो करती हैं, जैसे लिटिल फिंगर आपकी ए पे रहेगी एंड यहाँ पे देखिए सिंपल सा है, जो लिटिल फिंगर है वो ए पे है लेफ्ट हैंड की, देन जो रिंग फिंगर है वो एस पे आएगी, मिडिल फिंगर डी पे है एंड इसी तरीके से जो इंडेक्स फिंगर है वो आपका एफ पे आती है एंड सेम आपका राइट हैंड के लिए भी है। तो ये फिंगर पोजीशंस आपकी हैं। नेक्स्ट वीडियो से हम प्रैक्टिस तो इसकी करने ही वाले हैं। देन एलोकेशन आपका जो है सेकंड रो पे, क्योंकि होम रो अप्रोच या हम जो क्वार्टरी कीबोर्ड है इसमें जो बेस आपका है, जो बेसिक है, जो सेंटर रो है उस पर हम फिंगर्स रखते हैं। तो कुछ इंस्ट्रक्शंस भी यहाँ पे दिए हुए हैं जब भी आप टाइपिंग करें कि कीबोर्ड की तरफ आपने नहीं यहाँ पे देखना है और वर्ड का आपको पता होना चाहिए, कंसंट्रेट आपने करना है, रिदम को आपने पकड़ना है और जब तक मास्टरी नहीं होती किसी भी एक्सरसाइज पे तब तक आप किसी प्रोसेस को रिपीट करेंगे। तो यहाँ पे देखिए दोबारा सेम चीज़ दी हुई है, लेफ्ट हैंड के लिए ये है, राइट हैंड के लिए ये हमको दिया हुआ है।
अब यहाँ पे एलोकेट आप कैसे करेंगे, तो यहाँ पे सेम चीज़ मैंने लिखी हुई है, इसको मैं डायरेक्ट एलोकेशन हम किस तरीके से करेंगे, थर्ड रो पे, अपर रो पे। होम रो तो हमारी सेकंड रो होती है, तो जो थर्ड रो है उसमें इस तरीके से कीज़ होती हैं। ये होम रो की कीज़ हैं ए एच डी एफ, यहाँ पे आपकी फिंगर रहती हैं। लेकिन अगर आपके इसके ऊपर जो है जहाँ पे क्वाइटरी मेनली लिखा होता है, इनको अगर आपने प्रेस करना है तो कौन सी फिंगर से आप प्रेस करके वापस होम रो पे आते हैं, तो वही यहाँ पे लिखा हुआ है सिंपल सा। जैसे आपका देखिए जो लिटिल फिंगर है वो आएगी, देन आपका डब्लू अगर आपने प्रेस करना है तो रिंग फिंगर है, देन मिडिल फिंगर से आप सिंपली ई को प्रेस करते हैं, एंड जो इंडेक्स फिंगर है इनसे आप आर एंड टी जो कीज़ हैं उनको प्रेस करेंगे। और इसी तरीके से आपका राइट हैंड के लिए भी है, अगर आपने वाई प्रेस करना है तो इंडेक्स फिंगर, यू के लिए भी इंडेक्स फिंगर है, देन मिडिल फिंगर से आप यहाँ पे जो आई है उसको प्रेस करते हैं, देन ओ के लिए आपका रिंग फिंगर है एंड लिटिल फिंगर अगेन आप पी को प्रेस करेंगे। इनको प्रेस करने के बाद वापस आपने किस पे आना है, वापस आपने होम रो पे ही अपनी जो फिंगर्स हैं उनको वापस लेकर के आना है। तो इसी तरीके से आपका जो बॉटम रो है इसकी अभी हम प्रैक्टिस करने वाले हैं। नेक्स्ट वीडियो से आप देखेंगे टाइपिंग, जो rapid typing सॉफ्टवेयर है वहाँ पे हम इसका इस्तेमाल करेंगे। और इसी तरीके से जो बॉटम रो है, जो लास्ट आपकी रो होती है, तो इसमें भी सेम है। देखिए यहाँ पे भी फिंगर्स दी हुई हैं, आपका लिटिल फिंगर है, रिंग फिंगर, मिडिल फिंगर। तो ये जो आपके कीज़ हैं इनको प्रेस करने के बाद वापस आपने जाना तो इसी रो पे है, जो ए एच डी एफ वाली आपकी जो होम रो है इसी पे आप वापस जाएंगे। लेकिन की को प्रेस करने के लिए कौन सी फिंगर्स का इस्तेमाल करना है वो आप यहाँ पे पढ़ सकते हैं। जो नोट्स हैं ये आपको मिल जाएंगे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। ऐसी जो फोर्थ रो है जिसको हम नंबर रो भी कहते हैं, टॉप रो जो होती है, तो इसमें भी सेम यहाँ पे देखिए ये आपकी रोज़ हैं, ये आपके जो कीज़ हैं वो दिए हुए हैं और साथ में आपकी जो फिंगर्स हैं जो आपको दी हुई हैं कि कौन सी फिंगर से आपने प्रेस करना है। और इसी तरीके से जो न्यूमेरिक कीपैड है इसके बारे में हमने पढ़ा। मेनली इसमें फोर कॉलम्स एंड फाइव रोज़ होती हैं और ये कुछ कीज़ हैं। और यहाँ पे जो होम रो होती है वो फोर फाइव सिक्स जो सेंटर पे होगी, देखिए आपकी टू रो ऊपर है, टू नीचे हैं। तो जो बेसिक आपकी रो है उस पर आप थ्री फिंगर्स यहाँ पे रखते हैं, जो आपका मेनली जो इंडेक्स फिंगर है या आपका मिडिल फिंगर है, रिंग फिंगर है, इनकी मदद से। और यहाँ पे भी आपकी गाइड की होती है। होम रो तो ये हो गई four five six and plus आप फिजिकली देख सकते हैं कीबोर्ड में या न्यूमेरिक कीपैड में। लेकिन आपका जो होम रो है वो तो ये हो गई, लेकिन जो गाइड की है वो फाइव होती है। आपने देखा होगा फाइव के ऊपर भी एक मार्क होता है, एक रेज्ड मार्क होता है न्यूमेरिक कीपैड पे भी। तो काफ़ी बार क्वेश्चन ये भी आता है कि गाइड की कौन सी होती है न्यूमेरिक कीपैड की, तो ये आपने देखना है। तो आई होप आपको ये समझ में आया होगा कि फिंगर प्लेसमेंट्स क्या हैं। तो नेक्स्ट वीडियो से हम देखेंगे। इसके अलावा कुछ क्वेश्चंस भी हैं जो हर पीडीएफ में आपको मिल रहे हैं, जैसे what is touch typing. तो touch typing क्या है, जब हम कीबोर्ड की तरफ ना देख के उसको डायरेक्टली हम टाइप करते हैं, तो डेफिनेशन आप इसकी लिखेंगे। Touch typist knows the location on the keyboard through muscle memory, यानी कि मसल मेमोरी की मदद से।
Then complete the home row, तो ये तो आपने जैसे जैसे आप हैबिट होगी आपकी टाइपिंग की तो ऑटोमेटिकली आपको आएगा। For example A H D F यहाँ पे होता है, G H and G H के बाद J N K and then आपका एल एंड सेमी कॉलन यहाँ पे दिया हुआ है। अब गाइड कीज़ कौन सी होती हैं, देखिए गाइड कीज़ पूछी हैं तो एफ एंड जे हम लिखेंगे मेनली, एंड अगर न्यूमेरिक कीपैड की बात करें तो गाइड की वहाँ पे 5 होती है। अब टाइपिंग एर्गोनॉमिक्स जो है या फिर टाइपिंग एनवायरनमेंट क्या क्या होता है, इसमें क्या देखते हैं, तो सिटिंग पोस्चर हो गया आपका, हैंड प्लेसमेंट है, chair and table, matter to type, ये सभी इसमें आ जाते हैं। And which finger is use to type the keys G and H. अब जी एंड एच के लिए हमारे कौन से यूज़ होते हैं, होम रो का पार्ट है तो इसमें जो इंडेक्स फिंगर है वो हमारा होता है। तो आई होप आपको ये समझ में आया होगा जो बेसिक हमारा है। तो इसी के साथ हमारी ये वीडियो भी ख़त्म होती है, वीडियो नंबर 9। तो मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, वीडियो नंबर 10, जहाँ पे हम देखेंगे कि कैसे हम रैपिड, अ, सॉफ्टवेयर को डाउनलोड करते हैं और कैसे उसमें हम टाइप करते हैं। Video number 10।